सल्मान खान के फैंस को ये खबर शायद निराश कर सकती है खबरों की मानें तो जल्द ही बलेवुट के दबंग की इस सुपर हिट फिल्म में 9 एंट्री हो सकती है दरसल डायरेक्टर अनीस बाजमी काफी लंबे समय से अपनी सुपर हिट फिल्म नो एंट्री का सीक्वल बनाने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन सल्मान खान की बिजी शेड्यूल के चलते वो उसे शुरू नहीं कर पा रहे हैं हाल ही में अपने एक इंटर्व्यू में अनीस ने बताया कि वो फिल्म नो एंट्री में एंट्री जरूर बनाएंगे फिर चाहें फिल्म में सल्मान खान हो या नहों लगता है अनीस ने अपने फैसले पर काम करना शुरू कर दिया है और अब वो सल्मान खान के बिना ही इस फिल्म को बनाने की सोच रहे हैं कहा जा रहा है कि सल्मान खान इस समय कोई भी कॉमेडी फिल्म करने के मूड में नहीं है उनकी एक्शन फिल्मों को दर्शक काफी पसंद कर रहे हैं इसलिए वो अभी इसी तरह की फिल्मों को करना चाहते हैं जिसकी वजह से फिल्म के निर्माताओं को दूसरे का लाकारों का रुख करना पड़ रहा है